हेलो दोस्तों, good morning, welcome back to my YouTube channel. मैं आज आपके साथ में मेथी और आलू की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसमें प्रोटीन, विटामिन ई भरपूर होता है, जो कि अपनी बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और अभी जो नई नई सर्दी चालू हुई है, स्टार्टिंग सर्दी में जो मेथी का टेस्ट होता है वो वाकई बहुत ही टेस्टी होता है। तो आइए मैं आपको बताती हूँ इसमें मैंने क्या-क्या चीज़ें ऐड करी है। मैंने इसमें कुछ ही चीज़ों को ऐड कर कर के इतनी स्वादिष्ट मेथी की रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ कि एक बार आप खाएंगे तो खाते रह जाइए, रह जाएंगे। तो देर किस बात की, चलते हैं अपन मैंने इसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड करी है। मैंने यहाँ पर लगभग 250 ग्राम मेथी ले ली है, जिसको मैंने 2 से 3 पानी से अच्छे से वॉश कर करके यहाँ पर बाउल में ले लिया है। अब मैं इसकी बारीक बारीक अच्छे से कटिंग कर लूँगी। मैंने यहाँ पर मेथी को अच्छे से कट कर लिया है, बारीक अच्छे से मैंने कट कर करके एक बाउल में ले लिया है। बाकी और क्या चीज़ें ऐड करी है मैंने इसमें, ये मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मेथी के हिसाब से दो मीडियम साइज़ के आलू कट कर लिए हैं इस साइज़ में। और मसालों में मैंने लिया है 5 से 7 मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली है, थोड़ी सी मैंने चिली फ्लेक्स लिया है, थोड़ी सी हल्दी ली है, आधा चम्मच हल्दी और नमक स्वादानुसार। मैंने इसमें सिर्फ कुछ ही चीज़ों को ऐड कर करके बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। इसमें आपको कुछ भी ना लाल मिर्ची मैंने इसमें ली है, ना ज़ीरा लिया है, ना राई ली है, कोई और मैंने सामान, ना गरम मसाला, सिर्फ मैंने ये चार चीज़ों से आपके साथ में ये जो रेसिपी शेयर करी है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके देखिए, ये आप बाकी सारी मेथी, होटल की मेथी, ढाबे की मेथी सब भूल करके यही वाली रेसिपी अपनाएंगे। तो चलते हैं अपन मेथी बनाने। मैंने यहाँ पर कढ़ाई का इस्तेमाल किया है और थोड़ा सा मूंगफली का तेल ऐड किया है। अगर आप सरसों का ऑयल पसंद करते हैं तो आप इस मेथी की सब्ज़ी में सरसों का ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद में मैंने इसमें ऐड करी है लहसुन। लहसुन को हल्का सा हम ब्राउन होने तक अच्छे से भूनेंगे। अभी लहसुन अच्छे से ब्राउन हो गई है तो हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए आलू, है ना। और आलू को हम 2 से 3 मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। और आलू को हमें ढक के नहीं पकाना है, क्योंकि ढककर पकाने से ये पानी छोड़ देगा। हमें आलू को बिना ढके ही बनाना है और इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना है, जिससे कि आलू जल्दी से पककर तैयार हो जाए। 30 से 40% आलू पकने के बाद में हम लोग मेथी और बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। अभी हमारे आलू को पकते हुए लगभग 5 मिनट हो गए हैं और ये 30 से 40% पक गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और चिली फ्लेक्स हमने जो लिया था वो हम इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद में इसको अच्छे से मिक्स कर करके एक थर्टी सेकेंड, एक मिनट तो बहुत हो जाएगा, थर्टी सेकेंड के लिए रेस्ट पर डाल देंगे, ठीक है। थर्टी सेकेंड के बाद में हमें इसमें ऐड करना है मेथी, ठीक है। तो अब हम लोग इसमें मेथी ऐड कर देते हैं। अब मैं इसमें अच्छे से मेथी ऐड कर दूंगी। सारे जो हम लोगों ने वॉश करके मेथी ली थी वो मेथी में इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ठंड के दिनों में मेथी का टेस्ट वाकई बहुत अच्छा लगता है। मैंने इसके साथ में नॉर्मल पराठे बनाए हैं। अगर आप मेथी के साथ में मक्का की रोटी का यूज़ करते हैं तो मक्की की रोटी मेथी के साथ में कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। हमारे यहाँ पर राजस्थान में मेथी की सब्ज़ी और मक्की की रोटी के साथ में एक स्पेशल डिश कहा जाता है। तो आप मेथी की सब्ज़ी के साथ में मक्की की रोटी अच्छी घी लगा करके यूज़ करेंगे तो इसका टेस्ट और, और भी बढ़ जाएगा। लेकिन फ़िलहाल अभी मैं मक्की की रोटी बनाना पॉसिबल नहीं है, इसमें सिर्फ सिंपल पराठे बनाए हैं, ठीक है। अब इसे हमें फाइव से टेन मिनट तक अच्छे से पका लेना है। मेथी को आप बिना ढके, यानी कोई भी ढक्कन से ढके नहीं, और इसे बिना ढके अच्छे से पका लीजिए, ठीक है। पाँच से सात मिनट के अंदर ये बन कर के तैयार हो जाएगी। अभी मुझे मेथी को पकाए लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से बन कर के तैयार हो गई है। बिल्कुल विटामिन से भरपूर और ठंड की स्पेशल। अभी हमारी मेथी की सब्ज़ी बन कर के बिल्कुल तैयार हो गई है, विटामिन से भरपूर हरी भरी ठंड की स्पेशल सब्ज़ी। तो आप भी चाहिए, देरी किस बात की, ट्राई कीजिए इस रेसिपी को और कैसी लगती है ये रेसिपी बनने के बाद में मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी नई वीडियो आने वाली आप तक पहुंच सके। और thank you for watching my YouTube channel. आपको कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। बाय बाय।